बच्चों, जब ऐसे शेयर को फॉरफिट किया जाता है जो कि ओरिजिनली प्रीमियम पे इशू हुए थे, तो Forfeiture Of Share की एंट्री इस तरह से बनाई जाती है। शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट किया जाता है। याद रखिएगा, शेयर कैपिटल अकाउंट को डेबिट करते हैं with the called up value of share, ठीक है, जो फेस वैल्यू के इक्वल भी हो सकती है, फेस वैल्यू से कम भी हो सकती है, और शेयर कैपिटल में प्रीमियम का कोई भी अमाउंट इंक्लूडेड नहीं होता है। सिक्योरिटीज़ प्रीमियम अकाउंट तभी डेबिट किया जाएगा जब प्रीमियम नहीं मिला हो। अगर प्रीमियम मिल चुका होगा तो हम सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट को डेबिट नहीं करा करते हैं, ठीक है बच्चों, क्योंकि जो प्रीमियम मिल चुका होता है उसे कहीं भी रिफंड नहीं किया जाता, कहीं और ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है। लेकिन अगर प्रीमियम नहीं मिला है तो प्रीमियम को डेबिट करना होगा, ठीक है बच्चों। और जो प्रीमियम नहीं मिला है उसका अमाउंट अरियर के अंदर इंक्लूडेड होगा, क्योंकि अगर प्रीमियम मिल चुका है तो उसका अमाउंट ना डेबिट साइड कहीं आएगा ना क्रेडिट साइड कहीं आएगा। लेकिन अगर प्रीमियम नहीं मिला है तो प्रीमियम का अमाउंट कॉल्स इन अरियर के अंदर इंक्लूडेड होगा, और कॉल्स इन अरियर में वो सारा पैसा होगा जो कैपिटल से रिलेटेड है और जो प्रीमियम से रिलेटेड है और जो नहीं मिला है। तो कैपिटल का जो पैसा नहीं मिला वो भी अरियर में इंक्लूडेड होगा, प्रीमियम का जो पैसा नहीं मिला वो भी अरियर में इंक्लूडेड होगा, और फॉरफीचर में केवल वही पैसा इंक्लूडेड होगा जो कैपिटल का है और मिला हुआ है, क्योंकि जो पैसा प्रीमियम का मिल चुका होता है वो ना डेबिट होता है ना ही वो अमाउंट शेयर फॉरफीचर अकाउंट में इंक्लूड किया जाता है। ठीक है बच्चों, मैंने यही बात यहाँ पर लिखी हुई है कि सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट तभी डेबिट होता है जब वो नहीं पे किया जाता बाय द शेयर होल्डर और उसका पैसा जो है प्रीमियम का वो अरियर में इंक्लूडेड होता है। क्लियर बच्चों? सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट जो है तब डेबिट बिल्कुल नहीं किया जाता जब वो मिल चुका होता है पूरा, ठीक है, और उसका पैसा मिले हुए पैसे में यानी फॉरफिट शेयर अमाउंट में या शेयर फॉरफीचर अकाउंट में इंक्लूडेड नहीं होता है। ठीक है बच्चों, तो प्रीमियम तभी डेबिट होगा जो नहीं मिला होगा, ठीक है, या जितना नहीं मिला होगा वो प्रीमियम डेबिट होगा और उसका अमाउंट अरियर में इंक्लूड होगा। अगर प्रीमियम सारा मिल चुका है तो सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट हो ही नहीं सकता, ठीक है, और उसका अमाउंट शेयर फॉरफीचर अकाउंट में इंक्लूड भी नहीं होता है। ये मेरी बात यहाँ पे इन दो स्टेटमेंट में लिखी हुई है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको ये बात याद भी रहेगी और इसको चाहें तो नोट डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों हम लोग। अब बात करेंगे एक एग्जाम्पल की जिसके तहत आपको ये एंट्री का अमाउंट कैसे भरा जाता है वो आसानी से समझ में आ जाए। बच्चों, इस बात को समझाने के लिए, फॉरफीचर की एंट्री को ढंग से समझाने के लिए, उसके अमाउंट को ढंग, ढंग से फिल करने के लिए मैंने आपको यहाँ पर ये एग्जाम्पल लिया है। मैंने छः डिफ़ॉल्टर्स लिए हैं, A B C D E F. इनके shares के जो इनके पास हैं वो यहाँ पे ऐसे इस तरह से दे रखे हैं।
जो शेयर फॉरफिट किया गया है वो उसकी फेस वैल्यू दस रुपये है और वो दो रुपये प्रीमियम पे इशू हुआ था। क्लियर बच्चों? सबसे पहले बात करते हैं ए की। तो ए के पास कंपनी के सौ शेयर हैं, उसने केवल एप्लीकेशन के दो रुपये दिए हैं और जैसे ही उसने अलॉटमेंट नहीं दिया उसका शेयर फॉरफिट हो गया, उससे फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल मांगी ही नहीं गई है। तो जब शेयर ए का फॉरफिट किया गया तब कंपनी का केवल पाँच रुपये ही कैपिटल का कॉल्ड हुआ था, दो एप्लीकेशन पे और तीन अलॉटमेंट पे। तो सौ इंटू पाँच पाँच सौ तो आपका यहाँ डेबिट हो जाएगा कैपिटल में। ए ने प्रीमियम नहीं दिया है क्योंकि ए ने अलॉटमेंट नहीं दिया तो उसका मतलब प्रीमियम भी नहीं दिया होगा, तो प्रीमियम दो सौ रुपये से डेबिट हो जाएगा, सौ इंटू दो दो सौ। ए ने जितना पैसा नहीं दिया वो कॉल्स इन अरियर में आ जाएगा, जो कि प्रीमियम मिला के काउंट किया जाएगा पाँच रुपये, तो सौ इंटू पाँच पाँच सौ यहाँ आ जाएगा। ए का दिया हुआ पैसा केवल दो रुपये है तो सौ इंटू दो दो सौ फॉरफीचर में आ जाएगा। क्लियर बच्चों? Now come to B. B के पास दो सौ शेयर हैं, बी ने अलॉटमेंट भी नहीं दिया और उसने फर्स्ट कॉल भी नहीं दिया और उसका शेयर उसके बाद फॉरफिट हुआ है। तो बी से कैपिटल का मांगा हुआ पैसा हो जाएगा दो तीन पाँच और दो सात, और दो सौ इंटू सात होता है फोर्टीन हंड्रेड। प्रीमियम का जो पैसा उसने नहीं दिया तो वो डेबिट किया जाएगा, दो सौ इंटू दो चार सौ। उसका अरियर हो जाएगा पाँच और दो सात, तो दो सौ इंटू सात चौदह सौ उसका अरियर में आ जाएगा। ठीक है बच्चों, और जो उसका दिया हुआ पैसा है वो दो सौ इंटू दो चार सौ वो यहाँ आ जाएगा, क्योंकि इसने भी केवल एप्लीकेशन ही दिया है। Now come to C. C के पास तीन सौ शेयर हैं, सी ने अलॉटमेंट भी नहीं दिया, फर्स्ट कॉल भी नहीं दिया और फाइनल कॉल भी नहीं दिया। तो सी से कैपिटल का तो पूरा दस रुपये मांगा जा चुका है, तो सी के केस में कैपिटल में तो आएगा पूरा तीन सौ इंटू दस तीन हज़ार। प्रीमियम सी भी नहीं, आ, सी ने भी नहीं दिया तो दो, आ, तीन सौ इंटू तीन, आ, दो छः सौ रुपये यहाँ आ जाएगा। आ, सी का अरियर देखें तो पाँच दो सात और तीन दस, दस रुपये अरियर है, तो तीन सौ इंटू दस तीन हज़ार अरियर में आ जाएगा और शेयर फॉरफीचर में आ जाएगा तीन सौ इंटू दो छः सौ। क्लियर बच्चों? ये तो हो गया ए बी सी के शेयर फॉरफिट करने की एंट्री। अब देखते हैं डी के शेयर को जब फॉरफिट किया जाएगा तो आ, किस तरह से अमाउंट भरे जाएंगे। डी के पास चार सौ शेयर है, वो एप्लीकेशन दे चुका है, वो अलॉटमेंट दे चुका है, वो फर्स्ट कॉल भी दे चुका है, उसने बस आखिरी कॉल नहीं दी है। तो कैपिटल के तो पूरे पैसे मांगे जा चुके हैं डी से दस रुपये, तो चार सौ इंटू दस चार हज़ार तो डी का यहाँ आ जाएगा कैपिटल में। अब क्योंकि डी प्रीमियम दे चुका है, क्योंकि इसने अलॉटमेंट दे दिया, तो प्रीमियम उसका डेबिट नहीं किया जाएगा। अब उसका जो मिला हुआ पैसा है वो प्रीमियम हटा के काउंट किया जाएगा, याद रखिएगा बच्चों। तो दो और तीन पाँच और दो सात, चार सौ इंटू सात अट्ठाईस सौ उसका यहाँ आ जाएगा और जो उसका अरियर है वो चार सौ इंटू तीन बारह सौ आ जाएगा। क्लियर बच्चों? Now come to E.
ई भी एप्लीकेशन अलॉटमेंट दोनों दे चुका है, है ना बच्चों? तो इसका मतलब ई प्रीमियम दे चुका है, तो ई के केस में प्रीमियम डेबिट नहीं होगा। और ई ने फर्स्ट कॉल के दो रुपये और फाइनल कॉल के तीन रुपये नहीं दिए हैं। अब ई से भी कैपिटल का पूरा पैसा मांगा जा चुका है, तो पाँच सौ इंटू दस पाँच हज़ार यहाँ आ जाएगा, ठीक है बच्चों। और उसका नहीं मिला पैसा है पाँच सौ इंटू पाँच पच्चीस सौ, प्रीमियम ई के केस में भी डेबिट नहीं होगा, बिकॉज ई जो है अलॉटमेंट दे चुका है, इसका मतलब वो प्रीमियम भी दे चुका है। तो पच्चीस सौ यहाँ आ जाएगा कॉल्स इन अरियर में, और पच्चीस सौ ही उसका मिला हुआ आ जाएगा फॉरफीचर में। बेशक उसने सात रुपये दिए हैं, लेकिन सात में से पाँच तो प्रीमियम के थे, सॉरी दो प्रीमियम के थे, तो प्रीमियम हटा के उसका मिला हुआ पैसा केवल पाँच रुपये ही कहलाएगा। Now come to F. F ने केवल फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं दिया और उसका शेयर फॉरफीट हो गया। एफ पे है छः सौ शेयर, आखिरी कॉल उससे मांगी नहीं गई है, तो शेयर कैपिटल का जो कॉल्ड अप वैल्यू वो सात पर शेयर है, तो छः सौ इंटू सात चार हज़ार दो सौ आ जाएगा। प्रीमियम इसने भी दे दिया है तो प्रीमियम डेबिट नहीं होगा एफ के केस में भी। एफ का नहीं दिया हुआ पैसा दो रुपये है, छः सौ इंटू दो बारह सौ आ जाएगा अरियर में। और एफ का दिया हुआ पैसा वैसे तो सात रुपये है, लेकिन प्रीमियम को हटा के काउंट करेंगे तो पाँच ही कहलाएगा मिला हुआ पैसा, तो छः सौ इंटू पाँच तीन हज़ार आ जाएगा। इस तरह से हमने बच्चों ये एंट्री बना ली, और मुझे उम्मीद है कि आपको जब ये एग्जाम्पल ढंग से समझ में आ जाएगा तो उन शेयर को फॉरफिट करते समय कैसे अमाउंट भरने हैं जो कि ओरिजिनली प्रीमियम पे इशू हुए थे, आपको इस एग्जाम्पल से बहुत बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, थैंक यू.